नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको किसी भी हॉस्पिटल में एक्सेल में कैसे पेशेंट बिलिंग सिस्टम बनाते हैं उसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी एक फॉर्मेट यहाँ पे डिज़ाइन करके रखा है, जहाँ पे मैंने लिया है patient ID, patient name, ward type, admission date, discharge date और number of days. Number of days मतलब वो पेशेंट कितने दिन तक आपके हॉस्पिटल में एडमिट था। फिर वार्ड चार्ज, उसके बाद डॉक्टर फीस मतलब कि जितने भी डॉक्टर आपको उस दौरान विजिट किए थे उनका फीस, और लास्ट में टोटल अमाउंट। टोटल अमाउंट जो है वो यहाँ पे वार्ड चार्ज, डॉक्टर फीस, इन सारे को मिला के यहाँ पे टोटल अमाउंट हम कैलकुलेट करके निकालेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे नंबर ऑफ डेज़ को कैलकुलेट करूँगा। इसके लिए आपको यहाँ पे एक फार्मूला लिखना होगा। तो यहाँ पे हम फार्मूला लिखेंगे। सबसे पहले देंगे इक्वल साइन, फिर एक फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे डिस्चार्ज डेट को सिलेक्ट करूँगा, फिर देंगे माइनस साइन, उसके बाद एडमिशन डेट को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और उसके साथ प्लस वन करेंगे, प्लस वन जस्ट एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही नंबर ऑफ डेज कैलकुलेट होके निकल आएगा। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए आपको सिर्फ इसको सिलेक्ट करके यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके फिल कर देना है और इसके साथ ही बाकियों का भी ऑटोफिल हो जाएगा। अब हम यहाँ पे वर्ड चार्ज को अप्लाई करेंगे। इसमें हम यहाँ पे देखिए वर्ड टाइप में दो टाइप्स रखे हैं, एक है सीसीयू और एक है नॉर्मल बेड। इन दोनों वर्ड का चार्जेस अलग होता है, तो इसका अमाउंट हम यहाँ पे वर्ड चार्ज में कैलकुलेट करके निकालेंगे। मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू सीसीयू बेड का लिया है 15,000 और नॉर्मल बेड का लिया है 10,000। इन दोनों चार्ज को यूज़ करके मैं यहाँ पे आपको वर्ड चार्ज निकाल के दिखाऊंगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक फॉर्मूला लिखना होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे इक्वल इफ, फिर फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे, फिर आपको यहाँ पे वर्ड टाइप के जो फर्स्ट सेल है उसको यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है, फिर देंगे इक्वल साइन, इसके बाद डबल कोटेशन में लिखेंगे सीसीयू, कोटेशन क्लोज करने के बाद फिर देंगे एक कॉमा, कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे नंबर ऑफ डेज को सिलेक्ट कर लेना है। नंबर ऑफ डेज को सिलेक्ट करेंगे और इसके साथ आपको मल्टीपल विथ 15,000 आपको यहाँ पे लिखना है। मैंने यहाँ पे एस्ट्रिक साइन दिया, उसके साथ 15,000 लिख दिया है। फिर देंगे एक कॉमा, ये हो गया फर्स्ट कंडीशन। अब हम यहाँ पे सेकंड कंडीशन को लिखेंगे। फिर से हम यहाँ पे लिखेंगे इफ, फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम फिर से यहाँ पे वर्ड टाइप के फर्स्ट सेल को सिलेक्ट कर देंगे। सिलेक्ट करने के बाद फिर से लिखेंगे इक्वल और कोटेशन में लिखेंगे नॉर्मल। उसके बाद कोटेशन को क्लोज करेंगे और डालेंगे एक कॉमा। कॉमा देने के बाद हम यहाँ पे एफ फोर मतलब कि नंबर ऑफ डेज के साथ मल्टीपल विथ 10,000 कर देंगे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे सीसीयू बेड का 15,000 और नॉर्मल बेड का 10,000 करके नंबर ऑफ डेज के साथ मल्टीपल कर दिया है। जस्ट यहाँ पे दो बार ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही वार्ड चार्ज देखिए यहाँ पे कैलकुलेट होके निकल आया है। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट एक बार ड्रैग करके ऑटो फिल कर देंगे और इसके साथ ही बाकी सारे का भी वार्ड चार्ज कैलकुलेट होके निकल आएगा। अब मैं यहाँ पे आपको डॉक्टर्स फीस कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे डॉक्टर का जो फीस है वो 1200 करके पर डे लिया है। तो इसको मैं यहाँ पे कैलकुलेट करके आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम डालेंगे इक्वल साइन, फिर आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा नंबर ऑफ डेज के फर्स्ट सेल को, उसके साथ मल्टीपल विथ 1200 कर देंगे और जस्ट एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही डॉक्टर फीस कैलकुलेट होकर निकल आएगा। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ये डेटा ऑटोमेटिकली फिल हो जाएंगे। अब मैं यहाँ पे टोटल अमाउंट को कैलकुलेट करूँगा। इसके लिए वार्ड चार्ज और डॉक्टर फीस को अगर हम ऐड कर देंगे तो टोटल अमाउंट निकल आएगा। इसके लिए यहाँ पे फॉर्मूला लिखेंगे equal ward charge plus doctor fees. Just एक बार एंटर करेंगे, उसके साथ ही टोटल अमाउंट कैलकुलेट हो जाएगा। बाकियों को यहाँ से ऑटो फिल कर देंगे। तो दोस्तों ये हो गया पूरा कैलकुलेशन। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली एक्सेल में किसी भी हॉस्पिटल का patient billing system या फिर स्टेटमेंट बना सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.